Okay so hello everyone, आज मैं आप लोग के लिए दो टाइप्स के हेयर्स की Smoothening लेकर आया हूँ, जिसमें आप लोग को देखने मिलेगा कि दोनों में क्या डिफरेंट है। तो ये पहला हेयर्स आप लोग देख सकते हो कि काफ़ी फ्रिजी है, बट इसका रिजल्ट काफ़ी बेहतरीन आया है। और ये हमारा अब दूसरा टाइप्स का हेयर्स है जो कि थोड़ा बहुत स्ट्रेट और सिल्की हेयर्स है और इसका भी रिजल्ट काफ़ी बेहतरीन है। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि दोनों हेयर्स अलग अलग डिफरेंट है, लेकिन दोनों का प्रोसीजर सेम ही होगा। बस आप लोग को टाइमिंग देखना है कि किसको कितना टाइमिंग में ब्रेक हो चुका है हेयर्स और उस हिसाब से आपको क्रीम निकालना है। तो चलिए हम दोनों में से एक का पूरा वीडियो डिटेल में लाए हैं, तो उस वीडियो को पूरा डिटेल में देखिए कि किस तरह में Smoothening करना है। एक वीडियो भी अगर आप लोग ने पूरा डिटेल में देख लिया तो किसी भी टाइप्स के हेयर्स आए, पतले या थीन हेयर के, आप लोग पूरा डिटेल में प्रोसेस अच्छे से कर पाओगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग देखिए कि एक्सटेंसो का रेसिस्टेंस हेयर्स वाला क्रीम है, यानी कि नॉर्मल और थीन हेयर पर आप लोग ये यूज़ कर सकते हो। और ज़्यादा ही अगर करली हो तो फिर आप लोग को एक्स्ट्रा रेसिस्टेंस हेयर्स का क्रीम लेना है। तो चलिए हमने लॉरियल एक्सटेंसो का Smoothening क्रीम निकाल लिया है। आप लोग को पहले ही ज़्यादा नहीं निकालना है, थोड़े ही क्वांटिटी में निकालना है। ज़्यादा हो जाने पे क्रीम वेस्ट ना हो तो आप लोग को उतने ही हिसाब से निकालना है जितना कि आप लोग यूज़ कर पाओ। तो दोस्तों चलिए क्रीम लगाना स्टार्ट करते हैं। तो जब तक हम लोग क्रीम लगा रहे हैं फटाफट वीडियो को लाइक कर लीजिए और हाँ ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। आप लोग ने हमारे चैनल को एक लाख सब्सक्राइबर तक पहुंचा दिया है। अब हमारा टारगेट है टू लाख तक, तो टू लाख तक पहुंचना है हमें। तो अगर जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि काफ़ी नॉलेजेबल वीडियोस इस चैनल पर आते हैं और काफ़ी कुछ आप लोग को सीखने मिलेगा। तो चलिए जिन लोगों ने लाइक नहीं किया दोस्तों लाइक ज़रूर करना, क्योंकि काफ़ी मेहनत लगती है दोस्तों वीडियो बनाने में। पूरा डिटेल में आज का वीडियो है और पूरा प्रोसीजर मैं आप लोग को आज ये वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब हमारा प्रोसीजर। तो आप लोग देख पा रहे हो कि हम पतले पतले सेक्शंस ले रहे हैं और उस पर ये लॉरियल एक्सटेंसो का क्रीम लगा रहे हैं और then उसके बाद में फिंगर से अच्छी तरीके से मल्सीफाई करने के बाद दो से तीन बार कोम कर रहे हैं। Then उसके बाद में हम सेकंड सेक्शन ले रहे हैं। तो देखिए इसी तरह आप लोग को स्टेप बाय स्टेप पूरे हेयर्स पर लगा लेना है। ध्यान रहे आप लोग के रूट पर नहीं लगाना है, क्योंकि इसमें काफ़ी मात्रा में अमोनिया होता है इस क्रीम में, और इस क्रीम में अगर अमोनिया होने की वजह से अगर रूट पर लगेगा तो आपके हेयर्स बर्न हो सकते हैं, आपके स्कैल्प भी बर्न हो सकते हैं। तो ध्यान रखिए कि आप लोग को खाली आप लोग को लेंथ पर ही लगाना है। तो चलिए अब मैं आप लोग को बताता हूँ कि ये क्रीम का प्रोसीजर पूरा प्रॉपर में क्या है। तो ये क्रीम हमारे हेयर्स के जो बोन्स होते हैं उसे ब्रेक करने का काम करता है। ब्रेक यानी कि तोड़ना। तो उससे क्या होता है कि हमारे जो हेयर्स है वो ब्रेक हो जाते हैं, बट जब हम इसे आयनिंग करते हैं तो जो हमें शेप चाहिए स्ट्रेट में वो प्रॉपर तरीके से वो उसी शेप में आ जाते हैं। Then उसके बाद में हमारा जो सेकंड क्रीम है उसका क्या काम है तो वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए पहले हम लोग अच्छी तरीके से क्रीम पूरा प्रॉपर लगा ले रहे हैं। आप लोग को क्रीम लगाते समय हमेशा ये ध्यान देना है कि जब आप मल्सीफाई करें तो आप लोग को देखना है कि जो हमारा बॉटम का जो लेंथ है यानी कि एकदम नीचे का एरिया, वहाँ पर हम लगाना भूल जाते हैं। वहाँ पर हम लोग फिंगर से मल्सीफाई भी नहीं कर पाते, जिससे कि बहुत लोगों का जो लेंथ है वो नीचे से टर्न होने लगता है। तो आप लोग को ध्यान देना है और बहुत ही प्रॉपर तरीके से नीचे पूरा क्रीम अच्छी तरीके से लगा लेना है।
अगर कोई कलर्ड हेयर है, ज़्यादा कलर्ड हेयर, तो आप लोग को डायरेक्टली ये क्रीम यूज़ नहीं करना है, फिर इसमें आप लोग को हेयर स्पा क्रीम लगाकर ही यूज़ करना है, ताकि जो हमारा क्रीम का जो अमोनिया का पावर है वो थोड़ा माइल्ड हो जाए। यानी कि अगर ज़्यादा कलर है तो, अगर थोड़े बहुत कलर तो चल जाएगा, बट अगर ज़्यादा कलर है तो ज़रूर से ज़रूर आप लोग इसमें माइल्ड करने के लिए हेयर स्पा क्रीम मिला सकते हैं। तो अगर आप लोग ने इसका पूरा प्रोसीजर देखना है कि कलर्ड हेयर पर हमें Smoothening किस तरह करनी है, तो वो भी आपको मेरे इस चैनल Rohit Haircut Tutorial में आप लोग को मिल जाएगा। तो सबसे पहले तो मैं आप लोग को बोलना चाहूँगा कि जो एक लाख सब्सक्राइबर आप लोग ने कराया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग का प्यार है जिसकी वजह से हमारा एक लाख सब्सक्राइबर तक पहुँच पाया है। तो इसी तरह आप लोग मुझे प्यार दिखाते रहिए, मैं आप लोग के लिए नए नए डिटेल्स में वीडियो लाते रहूँगा। तो चलिए, हमने हमारा क्रीम पूरा प्रोसीजर प्रॉपर तरीके से कंप्लीट कर लिया है। क्रीम लगाते समय हमेशा ये ध्यान देना है कि आप लोग को ज़्यादा कंजूसी नहीं करना है, क्रीम आपको अच्छे तरीके से लगाना है। और इसका क्रीम लगाने का मतलब ये भी नहीं कि ज़्यादा लगाना है, जितना जहाँ पर चाहिए वहाँ पर लगाकर आप लोग को दो से तीन बार कोम करना है, जिसके वजह से कोम करने से क्या होगा कि जो हमारे हेयर्स कहीं अगर छूट गए हैं तो वहाँ पर वो प्रॉपर तरीके से क्रीम आ जाएगा। तो जब भी आप लोग को कोम करना है तो आप लोग जो पतले वाले कोम आते हैं जिससे हम लोग हाईलाइटिंग निकालते हैं, टैंगल फ्री कोम बोलते हैं उसे, तो उसी से आप लोग को कोम करना है। नॉर्मल दूसरे किसी कोम से कोम नहीं करना है। और हाँ, बहुत लोगों का ये क्वेश्चन आता है कि सर क्या हम इसे घर पर कर सकते हैं, तो नहीं, आप लोग को इसे घर पर नहीं करना है। बहुत ही प्रोफेशनल तरीके का ये प्रोडक्ट है और इसे अगर ज़्यादा कोई आप लोग को डिटेल नहीं पता तो हेयर्स ख़राब हो सकते हैं। तो आप लोग को ध्यान देना है कि इसे आप लोग को प्रोफेशनल सैलून में ही कराना है। तो हमने इसे अब रख दिया है थर्टी मिनट्स के लिए। Then thirty minutes बाद चेक करेंगे, अगर हमारे हेयर्स ब्रेक नहीं हुए रहेंगे तो हम थोड़ा और रुकेंगे। तो आपको इसे चेक किस तरह करना है और किस तरह हमें पता चलेगा कि हमारे हेयर्स ब्रेक हो चुके हैं, तो चलिए मैं आप लोग को बताता हूँ। तो देखिए, हमारा थर्टी मिनट्स कंप्लीट होने के बाद में हम इसमें से एक पतला सा एक हेयर्स लेंगे, सिर्फ एक ही सिंगल हेयर लेना है और उस सिंगल हेयर्स को आप लोगों को खींच कर देखना है। अगर खींचने के बाद वो स्ट्रेच हो रहा है और फिर छोड़ने के बाद वो स्प्रिंग की तरह हो जा रहा है, तो यानी कि आपका हेयर्स ब्रेक हो चुका है। और अगर खींचने के बाद वो टूट जा रहे हैं तो समझिए कि अभी थोड़ा और रुकना है। तो चलिए अब हम इसे करते हैं अच्छी तरीके से वॉश। वॉश आप लोग को थोड़ा वार्म वाटर से ही करना है, स्टार्टिंग में वार्म वाटर, क्योंकि वार्म वाटर से हमारे हेयर्स में अच्छी खासी शाइन आती है। तो वार्म वाटर से ही आप लोग को वॉश करना है, then उसके बाद में आप लोग को नॉर्मल वाटर यूज़ करना है। तो चलिए हमने हमारा वॉश करके क्रीम पूरा निकाल लिया है। अब हम लगा रहे हैं हेयर स्पा क्रीम, जो कि Smoothening क्रीम बात है। इससे क्या होगा कि जो हमने हेयर्स में क्रीम लगाया है, अब हमें करना है आइनिंग। तो आइनिंग करने के लिए हमारे हेयर्स में थोड़ा सा एक नरिशिंग चाहिए, जिसकी वजह से हम अच्छी तरीके से आइनिंग कर पाए और हमारे हेयर्स पर कोई प्रॉब्लम ना हो। तो हम इसमें लगाएंगे hair spa cream. Hair spa cream आप लोग कोई भी लगा सकते हो, या फिर अगर आप चाहो तो आपके पास मास्क है Loreal का प्रोफेशनल मास्क, तो वो भी लगा सकते हो। तो चलिए हमने इसे लगाकर पाँच से दस सेकेंड रुकेंगे, then उसके बाद उसे भी अच्छी तरीके से रिंस करके निकाल देंगे। तो चलिए हमने हमारा अच्छी तरीके से वॉश कंप्लीट कर लिया है। अब हम टॉवल ड्राई करेंगे। टॉवल ड्राई आप लोग को बहुत ही प्रॉपर तरीके से करना है और एकदम स्ट्रेट की तरफ नीचे की तरफ लेते हुए करना है। किसी भी तरह से हेयर्स को टर्न वगैरह नहीं करना है, बहुत ही स्ट्रेट तरीके से ही आप लोग को टॉवल ड्राई करना है। और टॉवल ड्राई करने के बाद में हम इसे करेंगे स्ट्रेट कोम। आप लोग पैंडल ब्रश से कोम कर सकते हो या फिर आप लोग के पास कोई कोम है तो उससे भी कोम करके एकदम स्ट्रेट कर लेना है। देन उसके बाद में हम इसे करेंगे ड्रायर। ड्रायर आप लोग को पहले स्टार्टिंग में कूल ड्राई करना है, ज़्यादा हीट ड्राई नहीं करना है। कूल ड्राई करके ऊपर से नीचे की तरफ आप लोग को ड्रायर देना है। तो देखिए मैं आप लोग को दिखाता हूँ, ये देखिए आप लोग को ऊपर से नीचे की तरफ, ये नहीं कि कैसे भी आप लोगों ने ड्राई कर दिया, ब्लास्ट ड्राई नहीं करना है। अच्छे तरीके से मोज़र लगे हुए होने चाहिए हमारे ड्रायर में। मैंने देखा है बहुत लोगों को कि बस ड्रायर लेते हैं, आगे का वो मोज़र नहीं लगा होता, जिससे कि हेयर्स अच्छी तरीके से ड्राई नहीं होते हैं। तो आप लोग को ड्राई बहुत ही प्रॉपर तरीके से ऊपर के नीचे की तरफ आते हुए करना है, ताकि अब हमारा जो भी प्रोसीजर होगा वो ऊपर से नीचे की तरफ स्ट्रेट करते हुए होगा। तो हम जब भी स्ट्रेटनिंग वगैरह करते हैं, Smoothening करते हैं या फिर कैरेटीन करते हैं, कोई भी आप लोग करिए ट्रीटमेंट, तो आप लोग का जो ड्रायर करने का टेक्निक होगा वो ऊपर से नीचे की तरफ ही आएगा। तो चलिए हम हमारा पैंडल ब्रश से अच्छी तरीके से पूरा हंड्रेड परसेंट ड्राई कर लेते हैं। पहले हमने फिफ्टी परसेंट कूल ड्राई किया, देन उसके बाद में थर्टी परसेंट मीडियम हीट से ड्राई किया। अब हंड्रेड परसेंट हम पूरा ट्वेंटी परसेंट जो हेयर्स बचे हुए गीले उसे हम पैंडल ब्रश से पूरा अच्छी तरीके से हीट करके ड्राई करेंगे। तो ये हमारा ड्राई कंप्लीट हुआ, हंड्रेड परसेंट हमारा ड्राई हो चुका है। अब हमने इसे किया है सेक्शनिंग, बेसिक फोर सेक्शनिंग निकाले हैं और फिर बेसिक फोर सेक्शनिंग में हम करेंगे आयनिंग। तो हम आयनिंग यूज़ करेंगे आइकॉनिक का प्रोफेशनल प्रो ट्रिटेनियम, जिसमें कि काफ़ी बेहतरीन शाइन आता है। तो आप लोग को भी अगर यूज़ करना हो तो आप लोग आइकॉनिक का ही आयनिंग यूज़ करिए, या फिर कोई प्रोफेशनल वेगा, फिलिप्स या फिर जो भी नोवा टाइप्स के हेयर्स के जो होम केयर के लिए आते हैं आयनिंग, वो आप लोग को यूज़ बिल्कुल नहीं करना है, जिससे आप लोग को शाइन नहीं मिलेगा। तो ध्यान दीजिए, आप लोग को प्रोफेशनल आइकॉनिक का ही आप लोग को आयनिंग मशीन यूज़ करना है। तो हमने हमारा आयनिंग स्टार्ट कर दिया है। तो पहले रूट से मिडल तक आप लोग को कम से कम दस बार आयनिंग करना है और उसके बाद में जो मिडल लेंथ से एंड तक आप लोग को दस बार, यानी कि कम से कम बीस बार पूरा एक लेंथ पर होना चाहिए। तो उसी के बाद आपको शाइन मिलेगा। तो देखिए आप किस तरह करना है, आप लोग को मैं दिखाता हूँ। तो आप लोग देखिए, अभी हम करेंगे रूट से लेकर हमारे मिडल लेंथ तक कम से कम दस या बारह बार। और फिर मैंने इसमें वीडियो में थोड़ा कम दिखाया है, क्योंकि अगर प्रॉपर पूरा वीडियो में दिखाऊं तो वीडियो काफ़ी बड़ी हो जाएगी, इसीलिए मैंने थोड़ा जल्दी जल्दी ही आयनिंग किया है ताकि आप लोग को ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो और आप लोग बहुत ही जल्दी से और आसानी से समझ पाए। और हाँ दोस्तों, अभी आप लोग का ये डाउट होगा कि हमें आइकॉनिक का जो हमारा आयनिंग मशीन है उसका टेम्परेचर कितना रखना है। तो टेम्परेचर आप लोग को हर हेयर्स पर अलग टाइप्स में रखना है। जी हाँ, अगर कोई ज़्यादा थीन हेयर है तो आप लोग को 200 या फिर 180 के टेम्परेचर पर रखना है। अगर कोई हेयर्स ज़्यादा थिक है तो थिक हेयर्स के लिए आप लोग को 230 का टेम्परेचर आप लोग रख सकते हो। तो आप लोग को हेयर्स के अकॉर्डिंग ही आप लोग को टेम्परेचर डिसाइड करना है और फिर उसके बाद में आयनिंग करना है। तो अब हम आ चुके हैं हमारे ईयर टू ईयर वाले सेक्शन पे।
और ईयर टू ईयर वाले सेक्शन पे जब भी आप लोग अच्छी तरीके से आइनिंग करोगे तो आप लोग को कान वगैरह थोड़ा ध्यान से देखना है, या फिर आप लोग को क्लाइंट को बोलना है कि अपना कान को कवर कर लें, जिससे कि उन्हें बर्न ना हो उनके कान और उन्हें चटके ना लग पाए। तो ये ध्यान देना है और इसी तरह आप लोग को ध्यान देते हुए ही आप लोग को आयनिंग करना है। तो आयनिंग देखिए हम लोग ईयर टू ईयर वाले सेक्शन पर पहुंच चुके हैं। आप लोग को जब भी आयनिंग करेंगे तो हमेशा ज़्यादा प्रेशर दे के नहीं करना है स्टार्टिंग में। स्टार्टिंग में आप लोग को एकदम हल्के हाथ से करना है, क्योंकि बहुत बार मैंने ये भी देखा है कि अगर कहीं पे वो ज़्यादा प्रेस कर देते तो वहाँ से हेयर ब्रेक हो जाते हैं, फिर वो हेयर्स रूट से टूटना शुरू हो जाते हैं आधे आधे पे से, क्योंकि वो क्या करते हैं डायरेक्टली आयनिंग को लेते हैं और एक ही जगह ज़्यादा ज़ोर से प्रेस कर देते हैं, जिससे कि वो हेयर्स ब्रेक हो जाते हैं। बट वो उस समय नहीं टूटते, लेकिन जैसे एक से दो महीने होते वहाँ से ब्रेक होना स्टार्ट होता है। फिर क्लाइंट को लगता है कि Smoothening की वजह से हमारा हेयर फॉल होता है। फिर बहुत सारे क्लाइंट ऐसे हो जाते हैं कि नहीं नहीं Smoothening नहीं कराना चाहिए, Smoothening से हेयर फॉल वगैरह होता है। तो ऐसा कुछ नहीं रहता। आप लोग को प्रॉपर तरीके से अगर कोई प्रोफेशनल कर रहा है तो आप लोग को ये कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। बहुत से ऐसे क्लाइंट है जो कम से कम ईयरली दो बार कराते हैं, यानी कि एक बार कराते हैं, then उसके बाद में फाइव टू सिक्स मंथ के बाद जो भी न्यू ग्रोथ होता है तो उसे टचअप कराते हैं। कोई प्रॉब्लम नहीं होता अगर कोई प्रोफेशनल आप लोग का हेयर Smoothening करे। तो ये डाउट मन से निकाल दीजिए कि Smoothening से हेयर फॉल होता है, ठीक है। तो चलिए हमारा आयनिंग कंप्लीट होने लगा है, हम एकदम लास्ट वाला सेक्शंस कर रहे हैं। तो आप लोग देख सकते हो शाइनिंग भी काफ़ी बेहतरीन आने लगी है हमारे हेयर्स पर। जब आप लोग का पूरा सेक्शनिंग कंप्लीट हो जाए तो मैं आप लोग को दिखाता हूँ कि हमारा शाइनिंग किस तरह पूरा डिटेल में आया है पूरे हेयर्स पर। और आप लोग जब भी आयनिंग करिए तब भी हमेशा ध्यान दीजिए कि आप लोग का जो भी फ़ैन वगैरह है वो बंद रहे, क्योंकि फ़ैन की वजह से आप लोग का जो हेयर्स है जो छोटे-छोटे वो यहाँ से वहाँ होने लगेंगे, जिससे कि आयनिंग करने में भी प्रॉब्लम होगा और छोटे-छोटे हेयर्स अच्छी तरीके से आयन नहीं हो पाएंगे। तो फ़ैन हमेशा बंद रखना है। तो ये है हमारा फाइनल रिजल्ट, आप लोग देख सकते हो कितना बेहतरीन सा आया है।
अगर आप लोग को भी Smoothening करानी हो तो मेरे सैलून में आ सकते हो। मेरा सैलून है कल्याण, जो कि मुंबई सिटी में आता है। Instagram पर आप लोग मुझे मैसेज कर कर अपॉइंटमेंट ले सकते हो। तो चलिए अब आगे का सेकंड क्रीम लगाते हैं।
आप लोग को पहले चारों तरफ से मैं मेरा दिखा लेता हूँ कि जो हमने आयनिंग किया है उसमें किस तरह शेप आया है, कितने फ्रिजी और थीन हेयर्स थे, बट अब काफ़ी हेल्दी और हैवी लग रहे हैं हेयर्स। तो अब हम इसमें जो सेकंड क्रीम लगाएंगे वो है न्यूट्रलाइज़र। न्यूट्रलाइज़र हम क्यों लगाते हैं? तो जो हमारा फर्स्ट क्रीम होता है वो होता है हमारे हेयर्स को ब्रेक करने का काम करता है, बट हम आयनिंग करने के बाद में उसे हम आयनिंग मशीन से एक शेप दे देते हैं, लेकिन आयनिंग मशीन से शेप देने के बाद में उस शेप को परमानेंट करना है तो ये न्यूट्रलाइज़र देख सकते हैं Loreal एक्सटेंसो का न्यूट्रलाइज़र है, यही हमारे हेयर्स को शेप देता है। यानी कि जब आप लोग को इसे लगाना है तो लगाने के बाद में आप लोग को 10 मिनट के लिए क्लाइंट को बोलना है कि उसी तरह होल्ड रहे जिस तरह हमने क्रीम लगा के रखा है, क्योंकि अगर वो फेस को या फिर हेड को ऊपर से नीचे या फिर कैसे भी हिलाएंगे तो जिस तरह आपका हेयर उस तरह उस हेयर्स को शेप आ जाएगा। तो आप लोग को ध्यान देना है और 10 मिनट्स के लिए आपको बोलना है क्लाइंट को उसी तरह होल्ड रहे।
आप लोग को बता दूं कि इसमें काफ़ी हीट प्रोड्यूस होता है, जिसके वजह से वो हेयर्स को बहुत ही प्रॉपर तरीके से शेप दे देता है। तो ये 10 मिनट काफ़ी ज़्यादा टाइम होता है हमारे हेयर्स को शेप देने का काम करता है। और हाँ, आप लोग को बता दूं कि आयनिंग करने के बाद में आप लोग को तुरंत न्यूट्रलाइज़र नहीं लगाना है। 10 मिनट्स के लिए आप लोग को वेट करना है जब तक कि हमारा हेयर्स नॉर्मल टेम्परेचर में ना आ जाए, उसके बाद में ही आप लोग को न्यूट्रलाइज़र लगाना है, क्योंकि न्यूट्रलाइज़र में हीट होता है जो कि हीट प्रोड्यूस करता है और हमने आयनिंग ही की होती है, तो दोनों हीट अगर हो तो बालों को प्रॉब्लम हो सकता है, तो ये हमेशा ध्यान रखिए। तो अब हम करेंगे इसे वॉश। अब आप लोग को वॉश एक नॉर्मल वाटर से करना है, नॉर्मल प्लेन वाटर से। और वॉश करने के बाद आप चाहो तो कंडीशनर लगा सकते हो, अगर नहीं लगाना है तो भी कोई ज़रूरत नहीं है। तो अब हम करेंगे टॉवल ड्राई। टॉवल ड्राई से अच्छी तरीके से हेयर्स को पूरा टॉवल ड्राई कर लेंगे। और गीले बालों में आप लोग को लगाना है सीरम। सीरम आप लोग Loreal का लगाओ, किसी भी कंपनी का लगाओ, बट मैं यूज़ कर रहा हूँ स्ट्रिक्स का, काफ़ी बेहतरीन रिजल्ट देता है और काफ़ी चीप प्राइस में आता है। तो मैं इसे होम केयर के लिए भी सजेस्ट करता हूँ और यूज़ भी खुद करता हूँ क्लाइंट के लिए। तो देखिए आप लोग को किस तरह से इसे लगाना है। सीरम को भी आप लोग को किसी भी तरह नहीं, आप लोग को सिर्फ लेंथ में लगाना है। और देखिए मैं किस तरह से लगा रहा हूँ लेंथ में। आप लोग को इसी तरह लेंथ में लगाना है, प्रॉपर तरीके से लेंथ में लग जाना चाहिए। लेंथ में लगने के बाद में आप लोग को करना है इसी सीरम के ऊपर कोम। जी हाँ दोस्तों, इसी सीरम के ऊपर टेंगल कोम करना है। अच्छी तरीके से पैंडल क्रोम को करके हमारे जो भी टेंगल है उसे ओपन कर लेना है और then उसके बाद आप लोग को करना है ड्राई। तो हमेशा ध्यान रखिए कि जब भी आप लोग को कोम करना हो, चाहे वो घर पे होम केयर करिए, चाहे Smoothening करते वक्त किए, आप लोग को हमेशा सीरम लगाने के बाद में ही कोम करना है। और फिर उसके बाद हम ड्राई कर रहे हैं, कूल ड्राई कर रहे हैं, ज़्यादा हीट नहीं कर रहे हैं। 50% कूल ड्राई, फिर उसके बाद 30% मीडियम ड्राई, फिर उसके बाद जो 20% बचेगा उसे आप लोग को हीट में ड्राई करना है और अच्छे तरीके से हेयर को 100% पूरा ड्राई कर लेना है। तो अब मैं आप लोग को दिखाऊंगा इसका फाइनल रिजल्ट कि कितना बेहतरीन सा शाइन आया है। तो अब हमारा हो चुका है पूरा ब्लो ड्राई और हम फिर से ड्राई हेयर्स पर भी यूज़ करेंगे स्ट्रिक्स का सीरम। जी हाँ दोस्तों, कोम करने के पहले आप लोग को यूज़ करना है, then जब हमारे हेयर ड्राई हो जाए उसके बाद भी आप लोग को हेयर सीरम ड्राई वाले हेयर्स पर यूज़ करना है। तो देखिए किस तरह मैं सीरम लगा रहा हूँ और हेयर्स देख सकते हो काफ़ी स्ट्रेट होने के बाद में ये हमारी शाइनिंग कितना बेहतरीन सा शाइन आया है। और आप लोग देख सकते हो कि हेयर काफ़ी हेल्दी और थिक लग रहे हैं और पूरा हेयर्स का टेक्सचर चेंज हो चुका है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताना। आप लोग के लिए अभी और भी नए नए हेयर कलर से रिलेटेड वीडियो आने वाले हैं, तो ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो शेयर करना। जिसे भी Smoothening टाइप्स के जो भी वीडियोज़ पर प्रॉब्लम है, डाउट है, आप लोग मेरा Instagram आईडी है हेयर स्टाइलिस्ट रोहित, वहाँ पर भी जाके मुझे फॉलो कर सकते हो। लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसी तरह नए नए वीडियो आते रहेंगे और आप लोग को नॉलेज मिलते रहेगा। आप लोग भी अपना प्यार बनाए रखिए और वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते रहिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।